आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है limit x tends to zero one minus cos four theta बटे one minus cos six theta का मान है। तो हम यहाँ पे इसको ऐसे लिख लेते हैं limit x tends to zero one minus cos four theta बटे one minus cos six theta. अब हम जानते हैं कि वन माइनस कॉस एक्स बराबर होता है two sine square x by two या फिर one minus cos two x बराबर होता है टू साइन स्क्वायर एक्स। इसी प्रकार ये बन जाएगा limit x tends to zero, यहाँ पर चार है तो ये बन जाएगा two sine square two x बटे, सॉरी यहाँ पे थीटा था, ऐसे ये बन जाएगा two sine square three theta. अब इस टू से टू कट जाएगा, हमें यहाँ पे मिलेगा limit x tends to zero, ये है साइन दो थीटा बटे साइन तीन थीटा, ये दोनों स्क्वायर है। इसको हम लिख सकते हैं limit x tends to zero sine square two theta into one upon limit x tends to zero sine square three theta. अब हम इसके अंश और हर में अगर चार थीटा स्क्वायर का गुणा कर देंगे और ऐसे यहाँ पे भी नौ थीटा स्क्वायर का गुणा कर देंगे तो ये बन जाएगा limit x tends to zero, ये चार थीटा स्क्वायर आगे आ जाएगा और इसको हम ले सकते हैं साइन टू थीटा बटे टू थीटा का स्क्वायर और ये नाइन थीटा स्क्वायर भी आगे आ जाएगा। इधर ये बन जाएगा एक बटे limit x tends to zero sine three theta बटे थ्री थीटा का स्क्वायर।
और अब हम जानते हैं कि limit x tends to zero sine theta बटे थीटा बराबर होता है एक। तो ये हमें यहाँ पे मिलेगा, इससे ये कट जाएगा, ये होगा चार बटे नौ, ये बन जाएगा एक बटे ये भी बन जाएगा एक। तो हमारा उत्तर होगा चार बटे नौ। अब हम विकल्प देखेंगे तो हमारा पहला विकल्प सही है।
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।